My white is family welcome और welcome back to Priya ki life me. मैं हूं प्रियंका, कैसे हो आप सभी? I really hope आप सभी अच्छे होंगे। तो ये जो है वो छोटी दिवाली के दिन का है क्लिप। टाइम हो रहा है इलेवन थर्टी का। हम जा रहे हैं मंदिर, हनुमान जयंती है आज, हनुमान जी को भोग लगाने। लेकिन मे बी टाइम पे पहुंचेंगे नहीं, वो आपके साथ मैं आगे शेयर करूंगी। तो यहाँ पे हम आ गए हैं पहले मिठाई लेने के लिए। हनुमान जी और गणेश जी को लड्डू चढ़ता है, आप सभी को पता है, तो लड्डू लेंगे हम और गणेश जी का भी लड्डू यहीं से ले लेंगे। बाकी जो मिठाइयाँ दिवाली के लिए लेनी है वो हस्बैंड जी भी आएंगे तो उनके साथ आ, मतलब डिसाइड करेंगे। तब तक मैं एक्सप्लोर कर ले रही हूँ मिठाइयाँ, जो जो मुझे पसंद होगा फिर मैं उनको बता दूँगी एंड उनको भी पसंद होगा तो ही लेंगे हम। कोई भी चीज़ हम दोनों की पसंद से ही लेते हैं, ऐसा नहीं है कि मुझे पसंद आ गया फिर उनको नहीं आया तो मैं ले लूँ, ऐसा मैं नहीं करती हूँ। तो बस यही देख रही थी, सारा यहाँ पे प्राइस मेंशन था और वन के जी बॉक्स में फोर तरह की मिठाइयाँ थीं जो कि इनको खोया मिक्स बोलते हैं। तो बता दूं कि मंदिर में दर्शन नहीं मिला क्योंकि हम लेट हो गए थे। लेट हो गए थे एक लड़की के वजह से जो कि रास्ते में झगड़ा कर रही थी, इस वजह से ट्रैफिक जाम हो गया था। क्या ही है इस दुनिया में, कुछ नहीं है, बट लोग कुछ कुछ जगह ना बहुत ही मतलब चीप टाइप की हरकतें कर देते हैं, जो कि वो लड़की लग रही थी और मैंने भी उसको मतलब खूब डांटा था क्योंकि झगड़ा करना गलत नहीं था, उसको जो भी था करती बट साइड में करती, क्योंकि ट्रैफिक जाम की वजह से कोई बीमार हो, किसी का कुछ अर्जेंट काम हो, तो उस वजह से मुझे बुरा लगा वो चीज़। तो यहाँ पे हम दूसरी शॉप पे जा रहे हैं, मंदिर हम शाम को जाएंगे, लड्डू हमने ले लिया है। हस्बैंड जी बोले कि वहाँ पे चलते हैं। एक्चुअली गाइस वहाँ पे आ, हम तो वैसे दिवाली पे किसी को गिफ्ट नहीं करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग दिवाली गिफ्ट करते हैं ना, तो मैं सोचती हूँ कि आप लोगों के साथ शेयर करूँ। वैसे मैंने सेपरेट वीडियो भी शेयर किया था लास्ट ईयर, बट फिर से कर रही हूँ। यहाँ पे क्या होता है, अगर आप जैसे हम पहले जो मिठाई के शॉप पे गए थे वहाँ पे इतना वेराइटीज़ नहीं होता गिफ्ट का, आ, कुछ चुनिंदा होता है, मतलब कुछ ही होता है, बट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वेराइटीज़ होता है गिफ्ट का और सबसे बड़ी बात रीज़नेबल प्राइस पे होता है। हस्बैंड जी के you know होली पे गौर मत कीजिएगा, बहुत जल्दी में आ निकले थे वो मंदिर पहुँचने की वजह से, इस वजह से वो हाफ टी शर्ट पे आ गए थे, वो भी ये इनर के तौर पे वो पहनते हैं तो वो उसी पे आ गए थे, तो आप इग्नोर कीजिएगा। यहाँ पे मैं आ, पहले आ, देख रही थी आ, नमकीन की भी काफ़ी वैरायटीज़ थी, गिफ्ट्स तो आप देख ही सकते हैं, और स्वीट्स की भी तो पूछना ही नहीं कितना वैरायटीज़ था। तो हम दोनों ने डिसाइड किया कि इस बार स्वीट्स, पिछली बार जो स्वीट्स था वो थ्री या फोर के जी लिया था हमने, बट इस बार इतना नहीं लेंगे क्योंकि हस्बैंड जी स्वीट्स बिल्कुल नहीं खाएंगे, आ, उनका पेट ठीक नहीं था तो वो स्वीट्स उतना खाते भी नहीं है, बट अभी पूरा ही मना कर दिया उन्होंने, बोला सिर्फ प्रसाद एक पीस लेंगे। तो मैंने कहा फिर लिमिट में ही लेंगे क्योंकि हम कार्तिक खा लेते हैं और हमें भी नुकसान करेगा, स्वीट्स तो सभी को नुकसान करता है, तो ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, बट घर में रहता है तो इंसान खा ही लेता है, कंट्रोल नहीं होता। और मैं और कार्तिक तो काफ़ी तेज़ है खाने में। तो यहाँ पे हमने स्वीट्स ले लिया है और आ, मेरे फेस की स्माइल आप देख सकते हैं। मुझे काफ़ी अच्छे, मतलब दिवाली मेरी फेवरेट फेस्टिवल में से एक है। फेवरेट क्या, दिवाली फेवरेट है। यहाँ पे तो दिवाली ही ज़्यादा अच्छा से मनाते हैं। यहाँ पे हमने लिया है काजू कतली, जो कि आपको दिख रहा है ब्राउन बॉक्स में। ये है क्या इसको बोलते हैं, रोज़ केक, नीचे है खोया मिक्स और इन दोनों जो बीकानेर लिखा है दोनों में लड्डू है जो कि मैंने पहले शॉप से लिया था। तो ये टोटल मिठाइयाँ टू एंड हाफ़ है, यानी ढाई किलो है। यहाँ पे हमने गुजिया चढ़ाया है जो कि टू फिफ्टी ग्राम्स है ये। तो हम धनतेरस के दिन से ही ईश्वर को भोग लगाना शुरू कर देते हैं। धनतेरस के दिन यहाँ पे मैं एक यू नो अनबॉक्सिंग कर रही हूँ जो कि आज ही अनबॉक्स करना ज़रूरी था। तो हम ना धनतेरस के दिन से लगाते हैं। धनतेरस के दिन मैंने खीर लगाया था क्योंकि शुक्रवार भी था और बर्फ़ी भी चढ़ाई थी। अभी हम शाम हो गया, मंदिर आ गए हैं। हस्बैंड जी ऑफिस चले गए थे एंड फिर वो पाँच बजे आए, मुझे कॉल कर दिए तो मैं उनको रास्ते मिल गई घर के बाहर। तो उन्होंने वहाँ से मुझे पिक कर लिया एंड वहीं पे वो मुझे ड्रॉप भी कर देंगे क्योंकि फिर उनको ऑफिस जाना है। तो यहाँ पे मैंने बाबू से बोला था शूट कर लो ताकि मैं आप लोगों को ऐसे दिखा पाऊँ क्योंकि ऑलमोस्ट ब्लॉग मैं ही बनाती हूँ, तो आप लोग इस तरीके से मुझे नहीं देख पाते हो। तो गाइस ब्लॉग में तो मैं मोटी इतनी नहीं लग रही हूँ जितना लोग मुझे मोटी मोटी टाइप you know feel कराते हैं। आप लोग बताना क्या मैं सच में बहुत ज़्यादा मोटी लग रही हूँ क्या? मुझे तो नहीं लग रहा कि मैं बहुत ज़्यादा मोटी हूँ। खैर यहाँ पे मंदिर बहुत ज़्यादा सजा हुआ था, थोड़ा अपने बारे में बात कर ली तो वो मैं आपको दिखा रही हूँ। बट अभी रात नहीं हुई है ना तो इस वजह से लाइट उतनी ज़्यादा विजिबल नहीं हो रही है, बट मंदिर बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। वहाँ से आने के बाद मेरी लाइट ख़राब हो गई थी जो कि मैं बनाने में लग गई और काफ़ी ज़्यादा टायर्ड फील कर रही थी, सो मैंने व्लॉगिंग नहीं की। अभी मैं बाल वाल धुल के नहा ली हूँ क्योंकि हम लोगों में दिवाली के सुबह नहाते हैं। दिवाली से एक दिन पहले रात को सारा कुछ you know साफ़ करके किचन, कुछ भी खाना लेफ़्ट जो होता है वो नहीं रखते हैं और सारा कुछ साफ़ सफाई करके सुबह नहा के फिर ही किचन में जाते हैं। वैसे तो नहा के हर दिन ही जाना चाहिए, लेकिन दिवाली के दिन ख़ास ये होता है सभी के लिए कि नहा के खाना होता है। हम लोग में दलिद्दर क्या बोलते हैं, एक दिन पहले निकालते हैं घर से, कुछ ऐसा रूल है कि दलिद्दर थाली बजा के निकालते हैं, दिवाली के दिन फिर नहा धो के किचन में जाते हैं। सभी लोग नहा धो के खाते हैं, नॉट लेडीज़, सभी लोग। तो यहाँ पे मैं बिस्तर सबसे पहले बेड लगाऊंगी अपना, आ, क्योंकि बेड लग जाएगा ना तो फिर कोई आएगा जाएगा भी तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे मेरे यहाँ कोई खास आने वाला नहीं है, हैं बहुत सारे लोग लेकिन दूर दूर हैं, तो फिर दिवाली के दिन इतना आना जाना नहीं हो पाता है। तो बेड यहाँ मेरा लग गया है और मुझे खांसी अभी भी हो रही है, आप देख सकते हैं मेरा जो गला ख़राब था ना उसका। तो मैं यहाँ पिलो में कवर डाल दूँगी एंड उसके बाद फिर मैं अपना भी थोड़ा हुलिया दुरुस्त करूँगी और फिर मैं क्लीनिंग करूँगी एंड किचन में जाऊँगी। हालांकि ये सारा कुछ आप ब्लॉग में देखेंगे, बट इस ब्लॉग में नहीं देखेंगे, नेक्स्ट ब्लॉग में देखेंगे, क्योंकि ज़्यादा लेंथी ब्लॉग कर देती हूँ तो फिर आप लोग भी बोर होते हैं।
और मुझे भी एडिटिंग में प्रॉब्लम होती है, दैट्स वाई. हालांकि ये तो मैंने उसी दिन शूट कर लिया था, अभी मैं एडिट कर रही हूँ तो छोटे छोटे करके कर रही हूँ जिससे आपको भी प्रॉब्लम ना हो देखने में।
तो जो बेडशीट।
और मैंने लगाई है ना, मैं इसका पिलो कवर नहीं लगा रही हूँ क्योंकि ये बेडशीट मुझे आज के बाद हटानी है। जो पिलो कवर आप देख रहे हैं यही बेडशीट मुझे अगेन बिछानी है। तो बेडशीट का जो कवर मतलब पिलो कवर होता है वो दो ही आता है, तो मैंने एक अलग से डाल दिया है। और बस यहाँ पे मैं अभी अपना you know face care क्या बोलते हैं, स्किन केयर करूँगी, सॉरी स्किन केयर करूँगी। तो वही सीरम मॉइस्चराइज़र ये सब कुछ अप्लाई करूँगी और सिंदूर वगैरह लगाऊंगी एंड फिर मैं किचन में जाऊंगी। तो कुछ ऐसा ही रहा मेरा छोटी दिवाली के दिन, छोटी दिवाली का दिन। और दिवाली के मॉर्निंग का तो भी मैंने स्टार्ट किया जो कि आपको नेक्स्ट vlog में शेयर करूंगी। तो आई रियली होप कि आपको vlog अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ गाइस सपोर्ट कीजिएगा। मैं यहाँ मेरा मेकअप हो गया फटाफट वाला, टाइम देख रहे हैं नाइन टेन का हो रहा है, मंदिर अभी लगा नहीं है, वो भी लगवाना है। तो चलिए vlog ख़त्म करते, मिलते हैं नए vlog में। Bye bye, thank you, take care.